इस वीडियो में दी हुई जानकारी केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। This video is only and only for educational purpose. Subscribe करें medicine jankari को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए। हेलो फ्रेंड्स, medicine jankari के चैनल में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम रिव्यू करने वाले Tecum 0.03% ointments के बारे में। Tecum 0.03% ointments का क्या यूज है, कब इसको यूज़ किया जाता है, कितने दिन यूज़ किया जाता है, यूज़ करने से आपको क्या बेनिफिट हो सकता है, यूज़ करने से आपको क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसके अंदर क्या क्या इंग्रीडियंट्स डाले गए हैं और किस प्रकार काम करता है, और ये ऑइंटमेंट्स को यूज़ करने का सही तरीका क्या है, ये ऑइंटमेंट्स को कब और कैसे इस्तेमाल किया जाता है, ये ऑइंटमेंट्स को इस्तेमाल करते समय क्या क्या प्रिकॉशन रखना चाहिए, डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर और कॉस्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर इसको क्यों रिकमेंड करते हैं। तो Tecum 0.03% ointments के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। चैनल पे वीडियो पे पहली बार विजिट किए या आप ही अपने हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो upload करूँ सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। शुरू करते हैं Tecum 0.03% Ointment जो कि हमारे पास 10 ग्राम का ट्यूब है, जिसकी एमआरपी की बात की तो इसकी एमआरपी टाइम के साथ बदलती रहती है। आज जो हमारे पास ट्यूब है उसकी एमआरपी 137 यानी कि एक सौ सैंतीस रुपये करीब इसकी एमआरपी है। Tecum 0.03% ointments को KLM laboratory private limited company के द्वारा बनाया जाता है। Tecum 0.03% ointments के अंदर इंग्रीडियंट्स की बात की तो इसके अंदर एक सिंगल मॉलिक्यूल डाला गया जिसका नाम है Tacrolimus. 0.03% weight by weights ointment इसके अंदर डाले गए हैं। Tecum 0.03% ointments का यूज़ के बारे में बात करें तो ये ऑइंटमेंट्स का इस्तेमाल ये ऑइंटमेंट्स प्रिवेंट प्रिवेंशन करती है organ rejections in transplants patients में इसका इस्तेमाल किया जाता है। Tecum 0.03% ointments का इस्तेमाल ट्रांसप्लांट वाले रोगियों में अंग अस्वीकृति से बचाव के लिए Tecum 0.03% ointments का इस्तेमाल किया जाता है। आमतौर पर इसका इस्तेमाल केवल तभी किया जाता है जब टॉपिकल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स या इमोलिएंट्स आपके लिए काम नहीं करते। Tecum 0.03% ointments का इस्तेमाल एक्जिमा, एटोपिक डर्मेटाइटिस के इलाज के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यह त्वचा में इन्फ्लेमेशंस यानी कि लालिमा सूजन के कारण होने वाली कुछ इम्यून कोशिकाओं की एक्टिविटी को दबाकर काम करता है। ये खुजली से राहत देता है और एटोपिक डर्मेटाइटिस में होने वाली रसेज से सुधार करता है। सरल भाषा में बताएं तो Tecum 0.03% ointments का इस्तेमाल अगर आपके हाथों या पैरों में, चेहरे पे या बॉडी की कोई भी पार्ट्स में आपको एक्जिमा वगैरह हुआ है यानी कि वो सोरायसिस टाइप हो गया, तो उसको ठीक करने के लिए Tecum 0.03% ointments का इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि इसका इस्तेमाल अगर आपकी बॉडी या हाथ या पैरों में कुछ सफ़ेद सफ़ेद धब्बे हो गए हैं या एक्जिमा टाइप हो गया है तो उसको ठीक करने के लिए Tecum 0.03% ointments का इस्तेमाल किया जाता है।
Tecum 0.03% ointments का इस्तेमाल एक्जिमा यानी कि एटोपिक डर्मेटाइटिस के इलाज के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। Tecum 0.03% ointments को यूज़ करने का तरीका बताइए तो Tecum 0.03% ointments को आप ट्वाइस डे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये ऑइंटमेंट्स को इस्तेमाल करने से पहले अपने अफेक्टेड एरिया को कोई मेडिकेटेड साबुन से धोए, बाद में इस ऑइंटमेंट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये ऑइंटमेंट्स का इस्तेमाल केवल अपने अफेक्टेड एरिया पे यानी कि आपके जहाँ पे एक्जिमा या एटोपिक डर्मेटाइटिस हुआ है उसी एरिया पे लगाए, सब जगह ये ऑइंटमेंट्स को इस्तेमाल नहीं करें और इसको हल्के हाथ से लगा के आप छोड़ सकते हैं। और ये ऑइंटमेंट्स का इस्तेमाल आप दिन में दो टाइम कर सकते हैं, यानी कि इसका इस्तेमाल आप ट्वाइस ए डे कर सकते हैं और अपने डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर की देखरेख में। Tecum 0.03% ointments किस प्रकार काम करता है, यानी कि how to works Tecum ointments. Tecum 0.03% ointments के अंदर जो दवाई रहती है यानी कि Tacrolimus 0.03% weight by weights ointments, वो एक इम्यूनोसप्रेसेंट नामक दवाई है। यह त्वचा में इन्फ्लेमेशन यानी कि लालिमा और सूजन के कारण होने वाली कुछ इम्यून कोशिकाओं की एक्टिविटी को दबाकर काम करता है। ये खुजली से राहत देता है और एटोपिक डर्मेटाइटिस में होने वाली रैशेस में सुधार करता है। Tecum 0.03% ointments को यूज़ करने के पहले अपने डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर या कॉस्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करिए, बाद में इस ऑइंटमेंट्स का इस्तेमाल करिए। अपने मन से Tecum 0.03% ointments का इस्तेमाल कभी भी नहीं करिए। तो Tecum 0.03% ointments के बारे में कुछ भी डाउट तो मैं कमेंट सेक्शन में बताइए, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दी है वहाँ पर बताइए। Tecum 0.03% ointments का वीडियो आपको थोड़ा सा यूजफुल हेल्पफुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you watching for my videos. ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस और नॉलेज के लिए था। कोई भी ऑइंटमेंट्स का इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लें।